नमस्ते दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे अमेरिका और कनाडा के फ़्लाइट के बारे में।
Air India America और कनाडा के लिए सत्तर उड़ानें संचालित करने के लिए संचीता नाम्बियार द्वारा दो जून दो हज़ार बीस भारत के प्रत्यावर्तन अभियान का तीसरा चरण Vande Bharat Mission ग्यारह जून से शुरू होने वाला है और इसे तीस जून तक चलाया जाएगा। नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने एक ट्वीट में कहा, इसके तहत राष्ट्रीय वाहक Air India संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में गंतव्यों के लिए सत्तर और उड़ानों का संचालन करेगी। भारत ने सात मई को Vande Bharat Mission शुरू किया। चरण एक में Air India और इसकी सहायक Air India Express ने चौदह हज़ार आठ सौ भारतीयों को वापस लाने के लिए चौंसठ उड़ानों का संचालन किया, जबकि चरण दो में, जो चल रही है, तीस हजार से अधिक वापस लाने के लिए एक सौ उनचास से अधिक उड़ानों की व्यवस्था की गई है। इकतीस देशों के फंसे हुए नागरिक। हालिया अपडेट के अनुसार पचास हजार से अधिक भारतीय नागरिकों को Vande Bharat Mission के तहत देश में वापस लाया गया है। इस बीच अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक यात्री उड़ानें तीस जून तक निलंबित रहती हैं। इस पर विस्तार से बताते हुए पुरी ने कहा, कई नागरिक अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से शुरू करने के लिए हमसे संपर्क कर रहे हैं। कई कारकों को संबोधित करने की आवश्यकता है। कई अंतर्राष्ट्रीय गंतव्य अपने स्वयं के नागरिकों या राजनयिकों को छोड़कर आने वाले यात्री यातायात की अनुमति नहीं दे रहे हैं। लॉकडाउन पाँच दशमलव शून्य के लिए गृह मंत्रालय के दिशानिर्देशों ने आगे और अंतर्राज्यीय यात्रा को खोल दिया है और इस क्षेत्र के पुनः कैलिब्रेट किए जाने की सुविधा प्रदान करेगा। जैसे ही हम घरेलू उड़ानों के पचास माइनस साठ प्रतिशत संचालन के महत्वपूर्ण द्रव्यमान की ओर बढ़ते हैं, हमारी अंतर्राष्ट्रीय परिचालन को फिर से शुरू करने की क्षमता में भी सुधार होगा। Tags Air India, Air India Express, Canada, Hardeep Singh Puri, U S A, Vande Bharat Mission.
दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिए और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching my video.